बॉलिवुड के स्टार्स अफेर्स को लेकर काफी चर्चा में रहते हैं। कभी स्टार्स के अफेर्स विवादों में आ जाते हैं, तो कभी लव अफेर्स शादी में भी बदल जाते हैं। लेकिन बॉलिवुड लाइफ की इस खास रिपोर्ट में हम आपको उन एक्ट्रिस के बारे में बताने वाले हैं, जिनका दिल शादी शुदा मर्दों पर आ गया था। इस लिस्ट में प्रियंका चोपडा से लेकर कंगना रनौत तक का नाम शामिल है। तो वहीं हेमा मालिनी ने अपने प्यार की खातिर धर्म ही बदल लिया था। तो चलिए देखते हैं ये लिस्ट जिसमें कई ऐसे नाम शामिल हैं जिसे देखने के बाद आप हैरान हो जाएं बॉलीवूट की जानीमाणी एक्टरिस रही टीना अमबानी का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। टीना अमबानी सुपरस्टार राजेश खन्ना से प्यार कर बैठी थी। इन दोनों के अफेयर की वजह से राजेश खन्ना की पतनी डिमपल कपाडिया काफी नाराज हो कंगना रनौत का नाम इस लिस्ट में देखकर आप हैरान हो गए होंगे। विकरम भट्ट ने अपनी पतनी को तलाक भी दे दिया था। किरन खेर एक्ट्रेस किरन खेर ने एक्टर अनुपम खेर से शादी की है लेकिन जानकारी के लिए बता दें कि जब अनुपम खेर और किरन खेर का अफेर शुरू हुआ था तब अनुपम खेर शादी शुदा थे जिसके बाद अनुपम खेर ने अपनी पहली पत्नी को तलाख दे कर किरन खेर से शादी की थी रिना रॉय का अफेर शत्रुग्न सिन्han से रहा था इसको लेकर कई खबरें भी सामने आई थी इन दोनों के अफेयर के चलते शत्रुग्न सिन्हा के अपनी पत्नी संग रिष्टे खराब हो गए थे हेमा मालिनी बॉलिवुड एक्ट्रिस हेमा मालिनी का अफेयर शादी शुदा धर्मेंदर संग रहा था धर्मेंद्र ने अपनी पहली पत्नी को बिना तलाक दिये, एक्ट्रेस संग शादी कर ली थी इसके बाद धर्मेंद्र और हेमा ने अपना धर्म बदल लिया था शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी का जब राज कुंद्रा संग अफेर शुरू हुआ था, तब वो शादी शुदा थे खबरों की माने तो राज कुंद्रा ने अपनी पहली पत्नी को शिल्पा शेटी से शादी करने के लिए तलाक दिया था श्रीदेवी श्रीदेवी शादी शुदा बोनी कपूर को दिल दे बैठी थी श्रीदेवी और बोनी कपूर ने आगे चल कर शादी भी की इसके चलते बोनी कपूर और उनकी पहली पत्नी में काफी विवाद भी हुआ था प्रियंका चोपडा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्ट्रिस प्रियंका चोपडा का अफेयर शाहरुख खान से रहा था शाहरुख खान और प्रियंका चोपडा के अफेयर की खबर जब गौरी खान को लगी थी तो दोनों के बीच काफी विवाद हुआ था